हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UP Police Constable एग्जाम 2024 में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड वहाँ प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि UP Police Constable के रिटन एग्जाम में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में रहेगा। क्वेश्चन है हमारा, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा श्री we we are Subrahmanyam. आप चलिए दोस्तों, नीति आयोग से जितने एक्स्ट्रा फैक्ट बनते हैं हम लोग एक साथ कवर कर लेते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो भी टॉपिक्स हम लोग उठाएंगे उनके इर्द गिर्द जितने क्वेश्चंस बनते हैं उनको वहीं पे हम लोग पूरी तरह से कवर कर लेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, नीति का फुल फॉर्म यानी कि पूर्ण नाम भी बार बार पूछा आता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India, यानी कि हिंदी में बात करें तो राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगढ़िया थे। नीति आयोग के प्रथम सीईओ की बात की जाए तो अमिताभ कांत थे। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन के बेरी हैं और वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ श्री we we are Subrahmanyam हैं। अध्यक्ष इनके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। नीति आयोग की स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 को और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट हैं दोस्तों जो यहाँ से पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रिवीजन जरूर कीजिएगा। अब चलिए दोस्तों, करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व किए हैं यहाँ पे, तो यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के अन्य क्वेश्चंस को हम लोग यहीं पे कवर कर लेते हैं। ध्यान दीजिएगा आप लोग। पहला क्वेश्चन हमारा करंट अफेयर्स है, खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा विनीत कुमार। कौन है? विनीत कुमार। सीईओ, इसका भी फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा दोस्तों, पूछा जा सकता है। इसका पूर्ण नाम होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, यानी कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में रा, आप लोग रा जानते होंगे दोस्तों, भारतीय खुफिया एजेंसी का नाम है। तो क्वेश्चन है, हाल ही में रा के नए प्रमुख कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा रवि सिन्हा। रा का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ये भी ध्यान रखेंगे। रा की स्थापना हुई थी 21 दिसंबर 1968 में और इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में है। ये सारी चीजें ध्यान रखेंगे यहाँ से जो कि पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा नितिन अग्रवाल। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए, नाम सुने होंगे आप लोग, बहुत सारे एग्जाम्स को ये कंडक्ट करवाती है। राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा सुबोध कुमार। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो प्रवीण सूद हैं। कौन है? प्रवीण सूद हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ, आप लोग जानते होंगे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो समीर बी कामत हैं। डीआरडीओ का पूर्ण नाम है defence research and development organisation. Hindi में बात की जाए तो राष्ट्रीय रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958 में और इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ यानी कि एनआरएआई। अब इसका फुल फॉर्म आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताएंगे और कमेंट जरूर कीजिए, जोड़ने का प्रयास कीजिए। ऐसा नहीं आप कहीं से दो क्वेश्चंस देख लिए, इस वीडियो को स्किप कर दे, उस वीडियो को स्किप कर दे, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, इससे कुछ भी नहीं होने गया दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। काफ़ी इंतजार के बाद में ये आप लोगों के लिए एक वैकेंसी आई हुई है अच्छी खासी। अब इसमें अपने मौके को ऐसे ही हाथ से ना जाने दें। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चंस बनते हैं, या तो उनको आप लोग नोट डाउन कीजिए या फिर उनको पूरी तरह से दिमाग में रखिए और आप ऑनलाइन तैयारी करें या फिर ऑफलाइन करें। आप देखिए कि उन सभी टॉपिक से जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आप लोगों के पूरी तरह से कवर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, उनको पूरी तरह से दोस्तों कवर करने का प्रयास करें, तभी कुछ हो सकता है। क्वेश्चन है अगला हमारा भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ एनआरआई, जिसका आप लोग कमेंट करके बताएंगे। कमेंट जरूर कीजिए, मोस्ट हमारे क्वेश्चंस पे कमेंट बोला जाता है। कमेंट करने के लिए आप करेंगे क्या दोस्तों, क्वेश्चंस को याद करेंगे, याद नहीं होगा तो सर्च करेंगे, उसके बाद में उसे कमेंट में डालेंगे, फिर कमेंट करेंगे। ऐसा करने से ऐसे क्वेश्चन से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक प्रिपेयर रहते हैं। तो क्वेश्चन है भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ यानी कि एनआरएआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा कलिकेश नारायण सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? तो है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। अब चलते हैं दोस्तों थोड़ा सा अब यहाँ पे हम लोग पीडीएफ के बारे में बात करेंगे। चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है, उसके बाद हम लोग फिर क्वेश्चंस की ओर चलेंगे। सबसे पहले हम लोग UP Police Constable के बारे में ही बात करेंगे, जिसका यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है दोस्तों जीके जीएस, आपका जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स पुलिस व्यवस्था से संबंधित सचेतता के क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे वो भी शामिल है, और सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को दोस्तों टोटल 40 पीडीएफ के जरिए यहाँ पे कंप्लीट करवाया जा रहा है। तो अगर आप इनके कंप्लीटर एक अच्छी प्रिपरेशन चाहते हैं, व्हाट्सअप नंबर पे दोस्तों आप लोग मैसेज कर सकते हैं या फिर दोस्तों कमेंट के माध्यम से आप लोग पीडीएफ के बारे में जानकारी ले सकते हैं या फिर पीडीएफ ले सकते हैं। दूसरा पीडीएफ दोस्तों एसएससी जीडी, जिसका 20 फरवरी से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। इसमें जो पाठ्यक्रम रखा गया है जीके जीएस, आपका जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स और सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। इसकी पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई। अगर आप चाहते हैं दोस्तों तो कमेंट करके आप लोग ले सकते हैं। दूसरा पीडीएफ है बिहार एसएससी टेन प्लस टू दो हज़ार तेईस, लगभग फरवरी में इसका भी एग्जाम करवाया जाएगा। इसमें जो आपके पाठ्यक्रम दोस्तों सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स, इनके पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए ये भी कंप्लीट करवाया जा रहा है। पेड फीस इसकी भी फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है। अगर आप चाहते हैं दोस्तों तो कमेंट करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। एसएससी जीडी बिहार एसएससी का कंबाइन नहीं किया जा सकता, उसका कारण है दोस्तों बिहार एसएससी में बिहार जीके यानी बिहार स्पेशल से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन एसएससी जीडी में नेशनल लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। दूसरी बात है, बिहार एसएससी में आप लोग जानते हैं कि सामान्य विज्ञान के टोटल 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन एसएससी जीडी में कम पूछे जाएंगे। तीसरी बात यह दोस्तों कि बिहार एसएससी में आपके सामान्य हिंदी पाठ्यक्रम में नहीं है, लेकिन एसएससी जीडी में सामान्य हिंदी से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इसलिए क्वेश्चंस के ट्रेंड में काफ़ी डिफरेंस है, जिसके कारण यहाँ पे कंबाइन नहीं दिया जा सकता। हम लोग किसी भी क्वेश्चन पे रिस्क नहीं ले सकते। चौथा पीडीएफ यूपीपीएससी आरओ आरओ का है, आप लोग जानते हैं फरवरी में पीटी का एग्जाम करवाया जाएगा। इसमें जो पाठ्यक्रम है आपका सामान्य सामान्य अध्ययन 140 क्वेश्चंस का करवाया जाएगा और सामान्य हिंदी के 60 क्वेश्चंस के पेपर करवाए जाएंगे। इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। अगर आप चाहते हो दोस्तों तो इसकी पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। आप लोग व्हाट्सअप के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से आप लोग दोस्तों जुड़ सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं। अब चलेंगे हम लोग क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा हिंदी से आया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। मैं एक बार बात बार एक बात दोस्तों बार बार बोलता हूँ, जब भी आप लोग हिंदी के क्वेश्चंस को सॉल्व करें वर्तनी पर खास ख्याल रखें, पूरी तरह से फोकस करें, चारों ऑप्शन चेक करें, जो सबसे नज़दीक लगे, सबसे सटीक लगे उसी ऑप्शन को चुनें, उसी को अपना आंसर दें। वर्तनी के कारण काफ़ी दोस्तों समय के दबाव के कारण एग्जाम्स में क्वेश्चंस गलत होते हैं। चलिएगा, क्वेश्चन हमारा अचला निम्न में से किसका पर्यायवाची शब्द होगा? करेक्ट आंसर होगा पृथ्वी का। एक क्वेश्चन इस तरह से रख दिया गया है। अब चलिए मोस्ट हमारे पर्यायवाची के जो क्वेश्चंस बनते हैं उनको एक साथ कवर करते हैं। ध्यान दीजिएगा, एक तरफ शब्द लिखा गया है, दूसरी तरफ पर्यायवाची शब्द। सबसे पहले अतिथि, अब इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके ऑप्शन में दिए जाते हैं उन सभी दोस्तों यहाँ पे शब्द को डाला गया है। अतिथि का देखेंगे आप लोग तो पाहुन होता है, मेहमान होता है, आगंतुक होता है, पाहुना होता है और अभ्यागत होता है। ये इतना ध्यान रखेंगे तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा था तो आपके क्वेश्चन ना ही गलत होंगे और ना ही मिस होंगे। अगला क्वेश्चन है गंगा का पर्यायवाची, तो मंदाकिनी होगा, सुरसरी होगा, देवनदी होगा, भागीरथी होगा, देवपगा होगा और विष्णुपदी होगा। नेक्स्ट अचला का पर्यायवाची पृथ्वी होगा, क्षिति होगा, धरा होगा, वसुंधरा होगा, वसुधा होगा, धरती होगा, उर्वी होगा, अवनी होगा और मेदिनी होगा। ध्यान रखेंगे, रिवीजन जरूर करेंगे, अपने पूरे पाठ्यक्रम को टोटल दोस्तों फोकस करने का प्रयास करेंगे, या फिर पीडीएफ अगर लेते हैं तो अगर प्रिंट आउट करवाते हैं आप लोग तो दोस्तों अंडरलाइन लगा के एक अच्छी प्रिपरेशन करने का प्रयास कीजिएगा ताकि आप लोगों की अच्छे से प्रिपरेशन कंप्लीट हो सके। अगला है दोस्तों अज्ञानी का पर्यायवाची। अब इसमें देखिएगा मूर्ख है, मूढ़ है, अनजान है और अनभिज्ञ है, ये चार शब्द आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है आभूषण का पर्यायवाची, भूषण होगा, आभरण होगा, अलंकार होगा, जेवर होगा और गहना होगा। आगे चलते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हुए। अगला पॉइंट है दोस्तों किसका पूछा गया, उपेक्षा का पर्यायवाची, तो इसका होगा अनासक्ति होगा, लापरवाही होगा, विराग होगा, विरक्ति होगा और उदासीनता होगा।
नेक्स्ट है किनारा का पर्यायवाची। किनारा में देखें दोस्तों तीर होगा, कुल होगा, छोर होगा, तट होगा, पुलिन होगा और सिरा, ये छह शब्द हैं जो कि ऑप्शंस में दिए जाते हैं। दामिनी का देखेंगे तो चपला होगा, तड़ित होगा, प्रभा होगा, विद्युत होगा, बिजली होगा और क्षण प्रभा होगा। लास्ट है दोस्तों प्रार्थना का पर्यायवाची, याचना होगा, अर्ज होगा, आराधना होगा, विनय होगा और निवेदन होगा। ध्यान रखेंगे आप लोग, अभी बहुत सारे बचते हैं जो हम लोग नेक्स्ट सीरीज में कंप्लीट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो कि जनरल साइंस से लगा हुआ है। क्वेश्चन है दोस्तों, यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र कौन सा है? मोस्ट क्वेश्चन है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र है सितार। अब चलिए दोस्तों इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं एक साथ हम लोग कवर कर लेते हैं। एक तरफ उपकरण का नाम दिया गया है, दूसरी तरफ ऊर्जा का रूपांतरण, यानी कि कौन सा उपकरण या फिर यंत्र कौन से ऊर्जा को किसमें रूपांतरित करता है। सबसे पहले डायनेमो, मोस्ट इंपॉर्टेंट। डायनेमो क्या करता है? तो ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। नेक्स्ट है मोमबत्ती। मोमबत्ती क्या करती है? तो ये रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करती है। नेक्स्ट है माइक्रोफोन, ये क्या करता है? ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। अगला है लाउड स्पीकर, ये क्या करता है? तो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट है सोलर सेल, ये क्या करता है? सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट ट्यूबलाइट, ये क्या करती है? विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलती है। किसको? विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलती है। आगे चलेंगे हम लोग, ट्यूबलाइट तक हमारा हो चुका है। नेक्स्ट है विद्युत मोटर, ये क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट है विद्युत बल्ब। विद्युत बल्ब क्या करता है? तो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट है विद्युत सेल, यह क्या करता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। और लास्ट है सितार। सितार क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। आप लोग जानते हैं दोस्तों बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस के नाम, प्लेसों के नाम चेंज किए गए हैं, तो वहां से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन है हमारा, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नया नाम क्या रखा गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर होगा ओरंग राष्ट्रीय उद्यान। आप चलिए यहाँ से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं हम लोग उनको कवर करते हैं। सबसे पहले है नई दिल्ली के प्रवासी भारतीय केंद्र, लोकेशन का नाम भी डाल दिया गया है दोस्तों। नई दिल्ली के प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या रखा गया है? सुषमा स्वराज भवन। नेक्स्ट है रेलवे सुरक्षा बल, जो आरपीएफ था दोस्तों उसका नाम चेंज किया गया है और अब रखा गया है भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा, यानी कि आरपीएफएस। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश के रोहतांग सुरंग, यानी रोहतांग दर्रा आप लोग पढ़े होंगे, उसका भी नाम चेंज किया गया है, नया नाम रखा गया है अटल सुरंग। नेक्स्ट है अंडमान निकोबार के हैवलाक द्वीप का नाम चेंज किया गया है और नया नाम रखा गया है स्वराज द्वीप। क्या? स्वराज द्वीप। अगला है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम चेंज किया गया है, नया नाम बदलाव रखा गया है। इसका पूरा नाम पूछा जाए दोस्तों तो होगा बेटी आपा धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। ध्यान रखेंगे आप लोग, अगर ऑप्शन में आता है बेटी आपा धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। आगे चलेंगे, नेक्स्ट देखेंगे हम लोग।
अगला है दोस्तों महाराष्ट्र के उसके ऊपर है दोस्तों गोवा के मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, नाम चेंज किया गया है दोस्तों। गोवा के मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम चेंज किया गया है और नया नाम रखा गया है Manohar Parrikar international airport. Next है महाराष्ट्र के अहमदनगर शहर का नाम चेंज किया गया है, नया नाम अहिल्यानगर रखा गया है। अगला है महाराष्ट्र के औरंगाबाद शहर का नाम चेंज किया गया है और नया नाम छत्रपति संभाजी नगर रखा गया है। लास्ट है बिहार मखाना का नाम चेंज किया गया है और नया नाम रखा गया है मिथिला मखाना। बिहार मखाना का नाम चेंज किया गया है और नया नाम रखा गया है मिथिला मखाना। आगे चलेंगे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कुछ योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन दोस्तों जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट बनते हैं उनको यहाँ पे हम लोग कंप्लीट करेंगे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। सबसे पहले हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामसर स्थलों के संरक्षण के लिए, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों जो डाला गया है मोस्ट इंपोर्टेंट बनते हैं ये। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामसर स्थलों के संरक्षण के लिए 2023 में किस योजना की शुरुआत की है? तो अमृत धरोहर योजना है। अब ये पलटे भी जा सकते हैं, पलट के भी पूछा था कि अमृत धरोहर योजना क्या है या इसका संबंध किससे है? तो रामसर स्थलों के संरक्षण के लिए 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस शुरू की गई एक योजना है जिसका नाम है अमृत धरोहर योजना। अगला है दो करोड़ महिलाओं को आत्मनिर्भर एवं सशक्त बनाने के लिए केंद्र सरकार ने 2023 में कौन सी योजना की शुरुआत की है? तो लखपति दीदी योजना। अब पूछ लिया जाए पलट के कि लखपति दीदी योजना का संबंध किससे है? तो दो करोड़ महिलाओं को आत्मनिर्भर एवं सशक्त, ये भी ध्यान रखेंगे दो करोड़ महिलाओं के लिए। अगला है भारत में व्यवसाय बढ़ाने और मेगा पार्क विकसित करने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में सात राज्यों में किस योजना की शुरू करने की घोषणा की है? तो पीएम मित्र योजना। कितने राज्यों में? सात राज्यों में व्यवसाय बढ़ाने और मेगा पार्क विकसित करने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में दोस्तों पीएम मित्र योजना शुरू की है। ध्यान रखेंगे थोड़े मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हैं लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम लोग इसको स्किप नहीं कर सकते। अगला है भारत में इलेक्ट्रिक बस सेवा को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में किस योजना को मंजूरी दी है? तो पीएम ई बस सेवा, इलेक्ट्रिक बस सेवा बढ़ाना, बढ़ाने के लिए ध्यान रखेंगे। अगला है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने दुष्कर्म पीड़ित नाबालिगों के लिए वर्ष 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो मिशन वात्सल्य योजना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये मिशन वात्सल्य योजना जो कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। सबसे पहले ध्यान रखेंगे, पूछा सकता है दुष्कर्म पीड़ित नाबालिगों के लिए 2023 में। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा हिंदी से लगा हुआ है। सबसे पहले क्वेश्चन देखेंगे, उसका आंसर देंगे, पुनः हम लोग इस टॉपिक से जितने क्वेश्चंस बनते हैं एक साथ कवर कर लेंगे। क्वेश्चन क्या है? लज्जा शब्द का सही तद्भव शब्द होगा, यानी तत्सम तद्भव से क्वेश्चन आया हुआ है। करेक्ट आंसर क्या होगा? लज्जा शब्द का सही तद्भव शब्द होगा तो लाज होगा। क्या होगा? लाज होगा। अब देखिएगा एक साथ, तत्सम दिया गया है, फिर तद्भव है, फिर तत्सम है, फिर तद्भव है। अब चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अग्नि, अग्नि का तद्भव क्या होगा? आग होगा। अब यहाँ से एक बात और ध्यान दें, क्वेश्चन पलट दिया जाए, आग दिया जाए और तत्सम पूछा जाए तो आग का क्या होगा? तत्सम अग्नि होगा। दोनों तरफ से ध्यान रखें, इसलिए मैं बोलता हूँ रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तृण का तद्भव क्या होगा? तिनका होगा। नग्न का तद्भव नंगा होगा। पर्वत का तद्भव पहाड़ होगा। अष्ट का तद्भव आठ होगा। दंत का तद्भव दांत होगा। आगे चलते हम लोग नेक्स्ट पे। दंत का तद्भव क्या होगा? दांत होगा। कूप का तद्भव कुआं होगा। मयूर का तद्भव मोर होगा। कर्ण का तद्भव कान होगा। कोकिल का तद्भव कोयल होगा। सर्प का तद्भव सांप होगा। ओष्ठ का तद्भव ओठ होगा। चक्र का तद्भव चाक होगा और गो का तद्भव क्या होगा? गाय होगा। ध्यान रखेंगे ये तत्सम तद्भव से मोस्ट इंपोर्टेंट शब्द रखे गए थे जिनको यहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट किए हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों जो कि जीके से लगा हुआ है। वह क्वेश्चन इसमें शामिल किए गए हैं जो लगभग आपके हर वनडे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और रिपीट भी होते रहते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन देखेंगे, उनका आंसर करेंगे, पुनः मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों को एक साथ हम लोग कवर करेंगे। क्वेश्चन क्या है? हरिजन पत्रिका का संपादन किसने किया था? करेक्ट आंसर होगा महात्मा गांधी ने। किसने? महात्मा गांधी ने। अब चलिए एक साथ हम लोग इसको कवर करते हैं, ध्यान दीजिएगा आप लोग। पहला क्वेश्चन है हमारा, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो आंध्र प्रदेश का है। नेक्स्ट है, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ये विज्ञान के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। अगला है, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो महावीर स्वामी को माना जाता है। अगला है, महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो उन्होंने प्राकृत भाषा में दिया था। किस भाषा में? प्राकृत भाषा में। अगला है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? तो अजात शत्रु को कहा जाता है। नेक्स्ट, इंडिका किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो मेगास्थनीज की है। किसकी है? मेगास्थनीज की है। अगला है, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? करेक्ट आंसर होगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अगला है, शाहनामा के रचयिता कौन है? तो फिरदौसी है। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम महि-, मुस्लिम महिला शासिका कौन थी? तो रजिया सुल्तान है। बार बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, इक्तादारी प्रथा किसने प्रारंभ की थी? तो इल्तुतमिश ने की थी। नेक्स्ट है, भारत में सिजदा एवं पाबोस प्रथा की किसने शुरुआत की? तो बलबन ने की थी। नेक्स्ट है, किताबुल रेहला के लेखक इब्न बतूता कहाँ का निवासी था? तो मोरक्को का था। नेक्स्ट है, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी किनके मध्य हुआ था? तो सिराजुद्दौला एवं अंग्रेजों के बीच में हुआ था। अगला है, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। अगला है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो मेरठ से हुआ था। कहाँ से हुआ था? मेरठ से हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन दोस्तों, सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के। किसके है? स्वामी दयानंद सरस्वती की। नेक्स्ट है सेकंड लास्ट क्वेश्चन सीरीज का, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? ज्योतिबा फूले के द्वारा।
और लास्ट क्वेश्चन है सीरीज का, पूना समझौता जो कि 1932 में होता है। सबसे पहले ध्यान रखेंगे पूना समझौता कब होता है? 1932 में होता है। किनके मध्य में हुआ था? तो गांधी और अंबेडकर के मध्य में। किनके मध्य में? गांधी और अंबेडकर के मध्य में। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.